Redmi Note 4 के लिए MIUI 12.5 का NFS F1 का जो है बिलकुल लेटेस्ट आपको Android 10 पोर्ट रोम देखने को मिल जाता है और इसमें हमें कस्टमाइशन भी काफी देखने को मिल जाती है और एक यहां पर NFS सेटेंग्स दियागी जिसमें आपको अलमॉस्ट इसके सारे एक्स्टा फीचर्स जो देखने मिलते हैं वह सुर्ण देखने को मिलेंगे तो उसके बारें भी बात करेंगे बाकि यहां पर नए को जरूराइब कर करके ओल्प करतें ताक कि जब भी मैं अगली वीडियों अप्रोड करूँ आप सभी को नोटिफिकेशन मिल जा और इसमें एक मेजर बग भी मिला है जो कि आप वीडियों लाज तक देखना तापके आपको पता चल सके इंस्टोल करने से पहले आप हो चीज जो है पता कर और अगर हम यहां पर चलते हैं और तो फेक्स में यहां पर आपका यह ओवर क्लोग दिखा रहा है जो कि और क्लोग नहीं है रियल में यह एंडोड वर्जन 10 है सेक्यूरी पैच एक फरवरी 2021 का है और यहां पर आपको नीचे करनल जो कि 3.18 बेस्ट मिल जाता है यहां पर ज draftThose सेटींक करनल चलते हैं यहां पर कुछ इस तरीक से इंटरफेस इन्टरफेस की सेटिंस मिलती है जो की ओल मोस्ट आपकी सभी सेटिंग्स यहीं पर सबस्ते हम चलते हैं करते हैं जी सर्थ इंबर कर देफिखने यह आपको इनेवल कर लेना डेट इन स्टेड़ बार मिल जाता है डूल नेटवर्क आइकन मिल जाता है बैटरी स्टाइल आपको कैसे चाहिए आप चूज कर सकतो दो अपके पास लग्रा इन्टरनेट आपको दिया गया है यहां पर नेटवर्क यहां पर ताइस पर चाहिए पांज आंकर declare था बांच आपको अड़ कि श्लाइटर कर राग्यर करणे यहां पर आपको और हैं यहां पर style अभी मैं dot वाला आपको करके दिखा देता उसमें clear आपको पता चल जाएगा dot वाला जैसे करता हूं तो यहां पर आपको देख सकते हैं तो यहां पर QS style जो है चेंज कर पाऊगे और यहां पर चलते custom display के अंदर तो यहां पर anti-flicker mode मिलता जो कि आपको देखने को म मिलता था यहां पर आपको मिल जाता है इग्नोर मिल जाता है इस डेंटेल टच प्रेड्यूस एनिमेशन मिल जाता है ब्यूटीफाय जो कि यहां पर देखने को मिल जाएगा clear speaker वाला फीचर और यहीं पर do not disturb भी दिए गया है profile video for incoming call यहीं पर आपको मिल जाता है जो कि थीम आपको कस्टम रिंग टॉन दिया गया बाकि यहां पर आपको option मिल जाते हैं जैसे के sound के option जो थे आपको यहां पर देखने को सभी मिल जाएंगे आप देख से तो street sound हो गया boot audio हो गया sound में आपको देखने को मिलता है यहीं पर दिये गया है यह भी front camera मिल जाता है visual effect मिल जात सकते यहां से control center को और smart home मिल जाता है यह सारी सीजे नोटिफिकेशन का जो सारा सेटिंग से आपका status bar का यहां पर मिलता है एनीची आपको नोटिफिकेशन सेटिंग के सभी settings आपको नहीं है आप देख सकते ओपर और mi sound ने इसार यह जो हमारा काम नहीं करता यह वाला काम नहीं करेगा एंड करेविशन मिल जाता है देखने को नहीं मिलने वाली जाता है यहां पे आपको नीचा ही मिल जाता है और यहां पर लास्ट में आपको इंफो में देखने को मिल जाती है तो यह थे हमारा यहां पर एंफर सेटेंग्स अगर हम बात करें connection and sharing के अंदर कास्ट की तो कास्ट हमारा विल्कुल इससे तरीके से काम कर रहा है बोल पेपर एंट परस्टे में जाते हैं तो यहां पर आपको बोल पेपर काफी अच्छे अच्छे मिल जाते हैं तो आपको दिखाते तो यहां पर आप देख सकतो बोल पेपर आपको काफी अच्छे यहां पर मिल जाएंगे तो आप यूज कर सकतो इनको अराम से यह जो है काफी तरीके से आपको यहां पर पूरी तरीके से रहने वाला है आप यहां पर इंपोर्ट कर सकतो themes को और theme store Chinese में ही है always on display and lock screen अंदर आपका always on तो काम नहीं करेका लेकिन बाकिन सारी चाहिए आपको normally मिलते charging animation भी normal वाला ही है तीनों कोई अलग animation नहीं मिलता उनमें and display के अंदर आपका यहां पे जो reading mode दिये गया है काम करता है new वाला reading mode मिलता है color भी आपका विल्कुल fix है नीचे allow all rotation मिल जाता है sound and vibration के अंदर चलते हैं तो यहां पर आपका सारी settings normal आपको देखने को मिलती sound effect यहां वाला आपका काम नहीं करता है और spark के अंदर direct sound काम करता है and notification and control center भी आपका विल्कुल normal है already आपको वहां पर भी option मिल जाता है और यहां पर आपका स्टेटस बार नोर्मल आपको देखने को मिल जाएगा and home screen के अंदर आपको यहां पर search bar को option मिल जाता है और लास्ट में जो की arrange item in recent को option है वह भी आपको यहां पर मिल जाता है और आपका recent जो है यहां पर horizontally मैं फिलाल इनेवल गया हूं तो कुछ इस तरहीं किसा आपको यहां पर मिल जाता है यह और अब बात करते हैं यहां पर security क भी मिल जाती है और अगरा में चलते हैं यहां पर आपको फिलाल आपका normal है additional settings के अंदर आपको language already मैं आपको दिखा जो को वहां पर region आप change कर सकतो यहां पर full screen display आपको यहां पर मिलता है आप यूज कर पाओगे हलाकि यहां पर आपको swipe up पे animation lag देखने नहीं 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 आप ओपन करते टाइम पे आपको एप animation जो है lag यहां पर जरूर देखने को मिलेगा है भी lag नहीं है लेकिन हलका जरूर आपको यहां पर देखने को मिल जाता है और साथ-साथ यहां पर focus mode कभी option देखने को मिल जाता है और अगर हम बैक करते हैं special features के अंदर तो game turbo बिलकुल normal है बाकि सारी settings भी आपको normal ही मिलती है बाहर भी आपका सारी चीज़े जो है अच्छी तरीके से काम करते हैं यहां पर दिक्कत आपको नहीं मिलती है और आप यहां पर अगर बता दो इस चीज के वारे में तो इसको मैं restart करके आपको दिखा देता हूं यह जो nfs सेटिंग स बाकि से भी वह है बस यहां पर 18 प्लस लिखा पता नहीं क्यों यह ऐसा लेकिन यहां पर आपको एनफस की जो सेटिंग से ओव आपको यहां पर देखने को मिल जाती बाकि आपको दिखा चुका हूं वालिम पैनल आपका लेटिस्ट है यहां पर पावर मेन्यू भी आपको यहां पर हमारा जो RAM है 4GB में 1.6 या 1.7 GB तक आपको यहां पर free मिल जाता है इतना आपको free मिलता है और यहां पर app bolt आपका बिल्कुल latest है और अगर हम चलते हैं यहां पर camera की तरफ तो MIUI का camera आपको यहां पर मिल जाता है जिसमें आपका यहां पर potent mode तो फिलाल काम नहीं करे इसका आपको वीडियो आई बिटन और डिस्क्रेश्याइगों यहाँ पर मुजीक आपको रेड्रों को मिल जाता है और गेलरी आपकी बिल्कुल लेकेस्ट वाली तो नहीं है लेकिन आपको लेकेस्ट फीचर मिल जाते हैं बस यहाँ पर पर जो क्लाउट सेटिंग वाला है तो आप देख सकतो यह old है बाकी सारी चीज़े आपको latest मिल जाती है और यहाँ पे प्लेश्टोर अपकी बात करें तो प्लेश्टोर आपका यहाँ पे not certified है तो इसके लिए आपको route करना पड़ेगा और magic manager से हाइड करना पड़ेगा और banking app को भी हाइड करना पड़ेगा तो सब कैसे करते हैं अगर आपको नहीं बता तो इसकी वीडियो आई बटन और डिस्क्रिप्शन पर दे दूंगा magic और प्रोब्लम पाली तो आप देख लेना FM आपका यहाँ पर काम कर रहे है tools के अंदर और screen recording के अंदर चलते हैं तो यहाँ पर हमारी जो video quality 100 mbps तक की मिल जाती है और यहाँ पर refresh rate हमारा 30 fps का है मिल जाता है और अगर हम calling की बात करें तो main problem आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है कि यहाँ पर जो है volte support नहीं कर रह लेकिन फिर भी बोल्टी सो नहीं कर रहा है तो अगर आपको भी यह problem आ रही है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना क्योंकि एक major bug है और यहाँ पर जो है आपको यह problem देखने को मिल रहे है फिलाल मुझे तो देखने को मिलिए कि बोल्टी वाली सीम नहीं काम कर रही है य यहां पर इसका जो बूट आनिमेशन वह काफी जबर जासता है जो कि एनफस बिलकुल आपको मिल जाता है ऐसा लगता है एक यहां पर अगर हम चलते हैं अगर हम चलते हैं यहां पे गेम टरवो की तरफ तो गेम टर्भो बिल्कुल नॉर्मल यह गेम के अंदर आप देख स प्रोफाइल दिया गया है अगर वहां से आप गेमिंग वाला जो सेलेक्ट करते हो या फिर पॉफोमेंस वाला तो आपको थोड़ी सी यहां पर पॉफोमेंस काफी अची मिल जाए कि हलाकि यह थोड़ी सी मुझे यहां पर उतना जदा बेटर देखने को नहीं मिला जैसे कि है तो यहां पर आपको में वही दिक्कत देखने को मिलती है बोल्टी का कि यह मुझे ही प्रोब्लम आ रही है फिर आप लोगों को तो कमेंट करके ज़रूर बताना है यह रोम इस रोम का यहां पर आपको रिकवरी पर जाना है डॉल्विक सिस्टम डेटा वेंडर कैच इन आपको रोम फ्लस करना है रोम फ्लस होने के बाद वाइप कैच करके सिंपली रिबूट कर लेना है और कुछ यहां पर नहीं करना है तो बस यही था और रोम अगर आप यूज करना चाहते हो तो में दिक्कत तो यही पर वोल्टी में मेजरी बग निकल जाता है बागी तो स सब्सक्राइब कर लीजे बैल आइगन को प्रेस करके ओल पे कर दीजे ताकि जब भी में गली वीडियो अफ्लोड करूँ आप सभी को नोटिफिकेशन मिल जाए और नोट 4 की आगे और भी कस्टम रोम्स के अब जल्दी वीडियो आपको देखने को मिल जाएगी थैंक्स झावचो झाँच।